नमस्कार किसान साथियों, आपके अपने चैनल farmersdaily पर हार्दिक स्वागत है। आज हम बात कर रहे हैं सोयाबीन में पहले कीटनाशक स्प्रे के बारे में। किसान साथियों, कौन सी कीटनाशक दवाई स्प्रे करें जिससे कि रिजल्ट बेहतरीन आए। हम इस वीडियो में दो कीटनाशक के बारे में बात करेंगे। पहला पहला है alika, जो कि syngenta कंपनी का कीटनाशक है, और दूसरा सोलोमन, जो कि बायर कंपनी का कीटनाशक है। इन दोनों कीटना कीटनाशकों में से कौन सा बेस्ट है और किसके रिजल्ट ज़्यादा अच्छे रहेंगे, आइए जानते हैं हम डिटेल में। पहले बात करते हैं syngenta कंपनी के alika के बारे में। इसमें थायोमेथाक्सान बारह दशमलव छः परसेंट प्लस में लेमड़ा नौ दशमलव पाँच परसेंट जेसी दो टेक्निक दो टेक्निकल का समावेश होने के कारण इसमें लगने वाले सभी प्रकार के कीट और इल्लियों को कंट्रोल कर लेती है। यह मुख्य रूप से thrips, इल्लिया, सफ़ेद मक्खी, तेला, तना और फल छेदक कीट इत्यादि को एक ही स्प्रे में कंट्रोल कर लेता है। बरसात के मौसम में सोयाबीन की फसल में अगर किसान भाई alika का प्रयोग करते हैं तो यह लगभग पंद्रह से बीस दिन तक का कवर देता है। बात करते हैं इसके डोज की, तो एक एकड़ में अस्सी एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से आप इसका स्प्रे कर सकते हैं। प्राइस की बात करें तो तीन सौ के आसपास है। कीमत एरिया के हिसाब से कम ज़्यादा हो सकती है। दूसरा कीटनाशक है बायर कंपनी का सोलोमन, इसके बारे में बात करते हैं तो इसमें भी दो टेक्निकल है, एक इमिडाक्लोप्रिड उन्नीस दशमलव आठ एक परसेंट प्लस बीटा साइफ्लूथ्रिन आठ दशमलव चार नौ परसेंट ई सी, इसी फॉर्म में टेक्निकल पाया जाता है। यह भी मुख्य रूप से माहू, इल्ली, सफ़ेद मक्खी, thrips, एफिड, तना छेदक यानी कि स्टेम फ्लाई, फल छेदक, रिंग कटर यानी कि गडल बीटर, सभी प्रकार के कीट और इल्लियों को कंट्रोल करता है। सोलोमन के डोज की बात करें तो 100 एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से इस कीटनाशक का प्रयोग कर सकते हैं। इसमें 100 एम एल की प्राइस लगभग 350 के आसपास होती है। एरिया के हिसाब से यह ऊपर नीचे हो सकती है। बात करते हैं, यह भी सोलोमन कीटनाशक भी 15 से 20 दिन का कवर देता है। सोयाबीन की फसल में इन दोनों में से कौन सा कीटनाशक का प्रयोग किसान भाई आपको करना चाहिए, बायर कंपनी की सोलोमन और syngenta कंपनी की alika. बात करते हैं दोनों ही बढ़िया है। किसान भाई आप सोयाबीन की फसल में इन दोनों में से किसी भी कीटनाशक का प्रयोग कर सकते हैं। ये दोनों ही कीटनाशक कीटों और इल्लियों को पूरी तरह से कंट्रोल कर सकते हैं। इनके एक ही स्प्रे से सभी प्रकार के रस चूसक कीट, सेमिलुपर इल्ली या सभी प्रकार की इल्ली कंट्रोल हो जाती है। इस कारण किसान किसान भाई इनका प्रयोग कर सकते हैं। किसान भाई हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि इन दोनों में से कौन सा कीटनाशक का रिजल्ट बेहतरीन है। हमारी इस मेहनत को ध्यान में रखते हुए आप चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिए। धन्यवाद। जय हिंद।